Health Darshan में आपका स्वागत है। दोस्तों, कई बार आपने महसूस किया होगा आपके पेट में गुड़गुड़ की आवाज़ आती है और अक्सर करके हम और आप इस आवाज़ को नॉर्मल समझकर इग्नोर कर देते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं, आने वाली इस तरह की आवाज़ को किसी बीमारी का संकेत भी कहा जा सकता है।
जी हाँ, चौंक गए ना? दरअसल जब भोजन छोटी आंत में पहुंचता है तो शरीर में पाचन की क्रिया प्रारंभ हो जाती है। भोजन को तोड़ने और पोषक तत्वों के अवशोषण के लिए शरीर एंजाइम रिलीज करने लगता है। दरअसल इस पूरे प्रोसेस में ही ऐसी आवाजें आने लगती है। साधारण तौर पर ऐसी आवाजें भूख लगने पर आती हैं। मेडिकल भाषा में पेट से आने वाली इन आवाजों को Stomachgrowling नाम से जाना जाता है। अक्सर इस तरह की आवाज को भोजन पचने से जोड़कर देखा जाता है। आमतौर पर जब भोजन पच रहा होता है तो इस तरह की आवाज पेट और आंतों के अंदर से आती है। इसे अक्सर सामान्य माना जाता है। हालांकि कई बार ये सामान्य समझे जाने वाली चीज पाचन तंत्र के भीतर की किसी गंभीर स्थिति का संकेत हो सकती है। माना जाता है कि एक बार में इस तरह की आवाज करीब 20 मिनट तक आती है और जैसे ही आप खाना खाते हैं तो हर घंटे फिर से शुरू हो जाती है। अब ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब आप भूखे होते हैं तो मस्तिष्क में हार्मोन आपके खाने की इच्छा को एक्टिव कर देते हैं, जिस वजह से आपके पाचन तंत्र की मांसपेशियां सिकुड़ने लगती है और आवाज का कारण बनती है। तो भूख लगना और पाचन की क्रिया होना सामान्य है, घबराने की जरूरत नहीं। लेकिन अगर ये कारण नहीं है तो, तो दोस्तों आप क्रोहन रोग, फूड एलर्जी, दस्त, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ब्लीडिंग, संक्रामक आंत्रशोथ और बड़ी आंत में सूजन जैसी गंभीर बीमारियों के शिकार हो सकते हैं। और ये कैसे पता चलेगा? इसके लिए आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। तो आगे से आपको जब भी तेज आवाज के साथ पेट में कुछ गड़बड़ी महसूस हो तो बेहतर है आप अपने डॉक्टर से संपर्क करें। आप जानते हैं पेट से आने वाली इन आवाजों को कैसे रोका जाए। सबसे आसान है एक गिलास पानी पीना। जी हाँ, पेट की आवाज को रोकने का सबसे प्रभावी उपाय है पानी पीना, क्योंकि पानी पेट भरने के साथ-साथ पाचन क्रिया में भी आपकी बहुत मदद करता है। बेहतर रिजल्ट के लिए पानी पीते समय ध्यान रखें, आपको धीरे-धीरे पानी पीना है। दूसरा उपाय है उसी समय कुछ खाएं, क्योंकि पेट से आने वाली आवाज बार-बार यह संकेत दे रही है कि पेट को कुछ चाहिए, इसलिए भोजन या कुछ भी हल्का खा लेने से अस्थायी रूप से ये आवाजें बंद हो सकती हैं। सबसे बेहतर है कि आप दिन में 3 बार बड़े भोजन करने के बजाय दिन में 4 से 6 बार छोटे-छोटे हिस्सों में भोजन लें। हर्बल टी। हर्बल टी सबसे बेहतर उपाय है इन आवाजों को रोकने का। पुदीना, अदरक और सौंफ से बनी हर्बल चाय आपके पाचन में मदद करती है और आंतों की मांसपेशियों को आराम देती है। पेट की ऐंठन, सूजन को कम करने के लिए अदरक और पुदीना से बनी ये चाय आपके लिए बेहतर रहेगी। लहसुन। जी हाँ, लहसुन में एलिसिन नामक तत्व मौजूद होता है, इसलिए पाचन को दुरुस्त करने के लिए आप सुबह-सुबह नॉर्मल पानी के साथ लहसुन का कच्चा टुकड़ा खाएं।
आपको हमारी आज की जानकारी कैसी लगी ये हमें COMMENT कर ज़रूर बताएं और हमारे वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसे शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।